हेलो दोस्तों, मेरा नाम है यश गुरचानी और स्वागत है आप सभी का Bottex चैनल की एक और फ्रेश वीडियो में। दोस्तों फाइव जी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके लिए हम सभी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि किसी तरीके से हमको ये टेक्नोलॉजी जल्द से जल्द उपयोग करने के लिए मिल जाए। और ऐसे में दोस्तों फाइव जी को लेके रोज़ कुछ ना कुछ नए अपडेट्स सामने आते ही रहते हैं, फिर चाहे वो एयरटेल की तरफ से हो, जियो की तरफ से हो या गवर्नमेंट की या किसी भी तरफ से हो। अलग अलग ट्रायल्स चलते रहते हैं अलग अलग एरियाज़ में और उसको लेके भी अपडेट आता रहता है। और ऐसे में अभी एक बड़ा अपडेट और आया है और वो ये है कि इंडिया में फाइव जी नहीं आने वाला है। <laughs> घबराइए मत, फाइव जी तो आएगा पर जो फाइव जी स्टैंडर्ड है वो नहीं आएगा, उसकी जगह आने वाला है फाइव जी आई टेक्नोलॉजी। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, इंडिया में फाइव जी की जगह फाइव जी आई टेक्नोलॉजी आएगी और इस पे काम भी शुरू हो चुका है। और दोस्तों खास बात यह है कि ये made in India technology है। जी हाँ दोस्तों, फाइव जी आई टेक्नोलॉजी को इंडिया के अंदर इंडिया में ही डेवलप किया गया है और इसको डेवलप किया गया है आई I T Hyderabad और आई I T Madras के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, और ख़ास बात यह है कि इसको I T U यानी कि इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनिट द्वारा भी अप्रूव कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, और इसके अलावा खास बात यह भी है कि I T U ने पूरे वर्ल्ड में तीन स्टैंडर्ड्स को ही फाइव जी के लिए अप्रूव किया है और जिनमें से इंडिया का फाइव जी आई टेक्नोलॉजी जो है वो भी एक स्टैंडर्ड है जो कि I T U के द्वारा अप्रूव किया गया है। और इसके अलावा एक खास बात यह भी है कि फाइव जी टेक्नोलॉजी जो है वो जिस बैंड और फ्रीक्वेंसी को उपयोग में लेती है, ठीक उसी फ्रीक्वेंसी और उसी बैंड को फाइव जी आई टेक्नोलॉजी भी उपयोग में लेती है। और इसके अलावा आपने ये सुनने में मिला होगा आपको कि इंडिया में शायद हमको मिलीमीटर वेव्स नहीं देखने को मिलेंगी, पर ऐसा नहीं है दोस्तों। फाइव जी आई के इम्प्लीमेंटेशन के बाद हो सकता है कि आपको जल्द से जल्द मिलीमीटर वेव की जो टेक्नोलॉजी है वो भी देखने को मिल जाए और उसका भी इम्प्लीमेंटेशन हो जाए। कारण ये कि फाइव जी आई टेक्नोलॉजी जो है उसी तरीके से डेवलप की जा रही है जिस स्टैंडर्ड पे फॉरेन में या दूसरे देशों में आपको फाइव जी टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। और इसी कारण से जल्द से जल्द ऐसे प्लानिंग की जा रही है कि मिलीमीटर वेव की टेक्नोलॉजी भी आपको इंडिया में देखने को मिल जाए। पर अब बात आती है कि फाइव जी टेक्नोलॉजी जब इतनी बढ़िया है और फाइव जी आई टेक्नोलॉजी तो हमने खुद में ही डेवलप कर ली है, तो फिर अभी तक फाइव जी टेक्नोलॉजी को हम उपयोग क्यों नहीं कर पा रहे हैं और क्यों फाइव जी में इतना डिले हो रहा है? तो दोस्तों देखिए, कारण कई हैं और उनमें से कुछ कारण मैं आपको बता देता हूं। और सबसे मेजर कारण की अगर बात की जाए तो वो ये है कि काफ़ी कंपनियों ने अपने फाइव जी ट्रायल्स शुरू कर दिए हैं और इसी कारण से अभी जो है अब ट्रायल शुरू कर दिए, यानी कि एयरटेल और जियो और बाकी कंपनियां जो है वो अपने टावर्स पे फाइव जी इक्विपमेंट्स लगा चुकी हैं और उसकी मदद से टेस्ट कर रही हैं स्पीड को। और बाकी चीज़ें भी। तो अब देखिए क्या है कि अगर फाइव जी आई टेक्नोलॉजी को वो टेस्ट करेंगे यानी ट्रायल करेंगे तो उसके लिए उनको वो इक्विपमेंट्स चेंज करना पड़ेगा, और अगर इक्विपमेंट्स चेंज करेंगे तो उसमें आएगा ज़्यादा बड़ा खर्चा, और इसी कारण से अभी डिले हो रहा है फाइव जी आई टेक्नोलॉजी को आने में। वहीं अगर दूसरे रीज़न की बात करें तो वो ये है कि देखिए अभी कई जगहों पर तो फोर जी नेटवर्क ही अच्छे से नहीं पहुँच पाता है। इस कमरे में जहाँ पर ये रिकॉर्ड हो रही है वीडियो, वहाँ पर भी फोर जी कभी कभी एयरटेल का सही से नहीं आता है। तो ऐसे में फाइव जी को लाने के लिए तो और ज़्यादा मेहनत चाहिए पड़ेगी, क्योंकि इसको गांव तक पहुंचाना है, हर जगह तक पहुंचाना है। और आपको पता ही है, मैंने एक वीडियो पहले दे रखी है फाइव जी आखिर कैसे काम करता है। आप चाहें तो आई बटन में जाके चेक कर सकते हैं कि आखिर वो काम कैसे करती है। खैर पता नहीं आई बटन इधर आएगी कि इधर, आप देख लीजिएगा। और इसके अलावा तीसरे रीज़न की अगर बात की जाए तो वो ये है, आपको प्रैक्टिकली समझा देता हूँ मैं। देखिए, और ये जो रीज़न है ना, ये two G, three G, four G सबके साथ ही हुआ है, तो पैनिक मत होइएगा। तो देखिए, अब अपन इंडिया में रहते हैं, for example five G I technology India में इम्प्लीमेंट हो जाती है और बहुत अच्छी बात है, बल्ले बल्ले हो गई, हम सब फाइव जी उपयोग में ले रहे हैं। पर जब हम अपने मोबाइल को उपयोग में लेते हैं, फाइव जी इंडिया में तो बढ़िया चल रहा है, दे दनादन चल रहा है और पता नहीं मज़े आ रहे हैं, और हम अपने मोबाइल को लेके जाते हैं फॉरेन, या फिर फॉर एग्जांपल कोई फॉरेन का व्यक्ति इंडिया में आता है, इंडिया के बाहर फाइव जी टेक्नोलॉजी ही चल रही है। अब वो जब इंडिया में आएगा तो उनका हार्डवेयर जो है मोबाइल का वो फाइव जी के हिसाब से है, फाइव जी आई के हिसाब से नहीं है। तो दोस्तों फाइव जी के जो मैंने आपको बताया कि तीन स्टैंडर्ड्स अप्रूव हुए हैं और उनमें से जो बाकी स्टैंडर्ड है उनमें थ्री जी पी पी जो टेक्नोलॉजी है, स्टैंडर्ड है, वो भी उपयोग में लिया जा रहा है, जो कंपैटिबिलिटी इशू करता है फाइव जी आई के साथ। यानी कि यहाँ पे टेक्नोलॉजी का कंपैटिबिलिटी इशू है और वो मोबाइल जो फाइव जी आई के अलावा जो दूसरे स्टैंडर्ड्स पे काम कर रहा है फाइव जी के, जिसमें थ्री जी पी पी पे काम कर रहा है, वो जो है इंडिया में ऑपरेट नहीं होगा। और इस कारण से वहाँ के यूज़र्स जो हैं, जैसे कि जो फॉरेनर्स इंडिया में आएंगे वो परेशान होंगे। तो खैर मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि ये कोई नया कारण नहीं है, two G, three G, four G सभी के साथ ऐसा हुआ और उसको धीरे धीरे करके फिक्स भी कर दिया गया। और मेरे ख्याल से शायद आपको पता भी नहीं चला होगा, काफ़ी यूज़र्स को तो पता ही नहीं चला होगा। तो ये कुछ कारण हैं जिन कारण से अभी इंडिया में फोर जी के बाद फाइव जी आने में इतना डिले हो रहा है। और मेरे ख्याल से ये डिले ज़रूरी भी है, क्योंकि किसी टेक्नोलॉजी को अगर ठोक बजा के यानी कि सही तरीके से टेस्ट करके नहीं लाया जाए तो मेरे ख्याल से काफ़ी परेशानी हो सकती है। तो दोस्तों ये थे कुछ update five G I technology को लेके। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग दोनों ही लगी होगी, और अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और हाँ, आप कमेंट सेक्शन में मुझे ये ज़रूर टाइप करके बताइएगा कि फाइव जी आई के बारे में क्या आपको सबसे बेहतरीन चीज़ लगी। और दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, इससे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और सपोर्ट भी मिलता है। तो दोस्तों फिर मिलता हूँ मैं आपसे ऐसे ही अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।